हेलो गाइज आज हमें पर्पोशन करेंगे पार्टिकल्स के मासेज दे रखें तो मासेज मान के चल लो हंड्रेड एंड थ्री हंड्रेड ग्राम्प्स ठीक है जी लगाई और पोजिशन वैक्टर दे रखा है तू आई कैप प्लस फाइव जे कैप प्लस थर्टीन के कैप और दूसरा एक और वैक्टर दे रखा है वो है माइनस सिक्स्टीन आई कैप प्लस फोर जे कैप प्लस तू के कैप ठीक है अब इसके बाद दे रखा है पोजिशन वैक्टर आफ देयर मासेज निकालने है ठीक है तो अब पोजिशन वैक्टर निकालना है तो हम i cap लगा के कर सकते हैं तो 100 into 2 कितना होता है 200 हो गया 200 इंटो 3 माइनस 16 166 इंटो 318 डबल 0 एन मासिस का एड़ तो 100 प्लस 100 प्लस 300 इस इकल टू 400 तो आंसर कितना हो गया माइनस 1600 अपान 400 जीरो से जीरो पैंसल ठीक है और i cap लगा लेते हैं मैं 16 डिवाइड बाइ 4 नहीं कर रहा क्योंकि अभी आगे और देखते हैं कि अगर 4 में ही आगे चलता रहा तो फर 4 से कर दो जे कैप अब जे कैप में कितना गया 100 into 5 is equal to 500 ठीक है and 300 into 4 12 okay 12 and 2 0 upon 400 then answer is 1700 means 1700 upon 400 so 17 upon 4 जे कैप then कैप 100 into 13 1300 plus 6 and 2 0 300 into 2 600 upon 400 is equal to 18 is 13 plus 6 19 1900 upon 400 okay 1900 into 400 and then cancel to k कैप so position vector is minus j cap upon 14 minus 16 upon 4 i cap plus 14 upon 17 upon 4 j cap plus 19 upon 4 k cap this will be the answer okay of the position vectors for the center of masses if you have any problem please comment to me i will solve all your doubts and clear your concept so bye bye and have a nice day